नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल D11 Teams में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे West Indies vs Bangladesh के बीच होने वाले दूसरे one day international cricket match के बारे में, जो कि खेला जाएगा Providence Stadium Guyana के ग्राउंड के ऊपर। आज यानी 13 जुलाई को शाम को 7 बजे मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अनुसार। सबसे पहली बात दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आज से ज्वाइन कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। वहीं दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों इस वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा, आपके लाइक से काफ़ी मोटिवेशन मिलती है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं Pitch Report और पिच बिहेवियर के बारे में। दोस्तों आपको पता है कि ये मैच खेला जाएगा Providence Stadium Guyana के ग्राउंड के ऊपर। अगर दोस्तों इस ग्राउंड की पिच की बात करें तो यहाँ की पिच आपको एक काफी हद तक एक बैलेंस पिच देखने को मिल सकती है, जो कि बैट्समैन प्लस बॉलर दोनों को फेवर कर सकती है। ऐसा दोस्तों मैंने इसलिए बोला क्योंकि इस ग्राउंड के ऊपर वनडे इंटरनेशनल के अब तक 22 मैच खेले गए हैं। इन 22 मैचों में पहली इनिंग का एवरेज स्कोर दो सौ उनतीस रन है, यानी दोस्तों एक एवरेज एवरेज स्कोर है, यानी पिच बैलेंस देखने को मिल सकती है जो कि बैट्समैन और बॉलर दोनों को फेवर कर सकती है। वहीं दोस्तों यहाँ पे टॉस जीतेगी वो टीम बैटिंग भी चूज कर सकती है और बॉलिंग भी चूज कर सकती है। ऐसा दोस्तों मैंने इसलिए बोला क्योंकि 22 मैचों में से पहली इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने 13 मैच जीते हैं और सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने 9 मैच जीते हैं। लेकिन दोस्तों थोड़ा सा हाई चांस ये है कि जो टीम टॉस जीतेगी वो बॉलिंग चूज कर सकती है। अगर दोस्तों इन 22 मैचों में अगर हम बात करें स्कोर पैटर्न की तो 200 से नीचे स्कोर 6 बार बनाए, 200 से दो सौ उनचास के बीच में स्कोर 5 बार बनाए, 250 से 299 के बीच में स्कोर 9 बार बनाए और 300 प्लस स्कोर 2 बार बनाए। यानी दोस्तों यहाँ पे मात्र 2 बार स्कोर है वो 300 प्लस गया है, बाकी स्कोर 300 से नीचे रहा है। यानी यहाँ पे आप मान के चल सकते हो कि पहली इनिंग में कहीं ना कहीं बॉलर भी डोमिनेट कर सकते हैं। अब दोस्तों इसी सीरीज के अंदर जो पहला ODI मैच खेला गया था वो इसी ग्राउंड के ऊपर खेला गया था और उस मैच के अंदर बारिश आ गई थी और वो मैच मात्र इकतालीस इकतालीस ओवर का हुआ था। उस मैच में दोस्तों West Indies की टीम ने पहले बैटिंग की थी और एक सौ उनचास रन बनाए थे 9 विकेट पे और बांग्लादेश की टीम ने एक सौ इक्यावन रन बना के 6 विकेटों से वो मैच जीत लिया था। उस मैच में दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से टॉप परफॉर्मर थे मेहंदी हसन मिराज, जिन्होंने 3 विकेट चटकाए थे और शोरीफुल इस्लाम जिन्होंने 4 विकेट चटकाए थे। अब दोस्तों एक खास बता दूं कि मेहंदी हसन मिराज आपके लिए इस मैच में भी ग्रैंड लीग का एक अच्छा ऑप्शन रह सकता है, जिसमें आपको थोड़ा आगे बताऊंगा। अगर दोस्तों इस मैच में हम बात करें फास्ट वर्सेस स्पिन की, तो पहली इनिंग में फास्ट बॉलर को 5 विकेट और स्पिनर को 3 विकेट, दूसरी इनिंग में फास्ट बॉलर को कोई विकेट नहीं मिला था और स्पिनर को 3 विकेट मिले थे। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें उस मैच में West Indies की तरफ से टॉप परफॉर्मर, तो कैली मेरेस ने 10 रन बनाए थे, शर्मन ब्रुक्स ने 33, निकोलस पूरन ने 18 रन 1 विकेट, रोमारियो शेफर्ड ने 15 रन कोई विकेट नहीं, अकील हुसैन को 1 विकेट और गुदादक्स मोटे को 1 विकेट मिला था। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि इस मैच में आपके लिए ग्रैंड लीग पर्सपेक्टिव से निकोलस पूरन भी काफी इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, ये चीज मैं आपको थोड़ा आगे बताऊंगा।
वहीं दोस्तों उस मैच में बांग्लादेश की तरफ से अगर हम बात करें टॉप परफॉर्मर की तो शोरीफुल इस्लाम को चार विकेट, मेहंदी हसन मिराज को तीन विकेट, मुस्तफिजुर रहमान को एक विकेट, तमीम इकबाल ने तैंतीस रन, नजमुल हुसैन शांतो ने सैंतीस रन, महमूदुल्लाह ने इकतालीस रन और नूरुल हसन ने बीस रन बनाए थे। यानी दोस्तों लास्ट मैच के रिकॉर्ड के बेसिस पे आपके लिए ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। बाकी दोस्तों ओवरऑल आपको एक बैलेंस पिच देखने को मिलेगी जो कि बैट्समैन और बॉलर दोनों को फेवर कर सकती है। फिर भी दोस्तों पिच के रिगार्डिंग अगर कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी तो वो चीज़ मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा और टेलीग्राम का लिंक मिलेगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लिंक पे क्लिक करके आज से ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों ये तो होगी ओवरऑल Pitch Report की बात। अगर हम बात करें इस पिच के बेसिस पे आपके लिए कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, तो अगर दोस्तों हम बात करें यहाँ पे बांग्लादेश की तरफ से बेसिक पिक जो कि स्मॉल लीग के पर्सपेक्टिव से मैक्सिमम पब्लिक इन प्लेयर को सिलेक्ट करेगी वो है महमदुल्लाह, शोरीफुल इस्लाम और मेहंदी हसन मिराज। उसके बाद दोस्तों West Indies की तरफ से आपके लिए निकोलस पूरन और रोमारियो शेफर्ड बेसिक पिक रहने वाले हैं। वहीं दोस्तों यहाँ पे स्टार्टिंग के अंदर पावर प्ले के अंदर बॉलर को थोड़ी मदद मिल सकती है पिच से। तो दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से आपके लिए पावर प्ले में बॉलिंग करने आएंगे मुस्तफिजुर रहमान, शोरीफुल इस्लाम और तास्किन अहमद। वहीं दोस्तों West Indies की तरफ से आपके लिए पावर प्ले में बॉलिंग करने आ सकते हैं अकील हुसैन, एंडरसन फिलिप और जेडन सेल्स। दोस्तों लास्ट मैच में अकील हुसैन ने पावर प्ले में बॉलिंग की थी और दोस्तों इस प्लेयर ने स्टार्टिंग में ही लिटन दास को आउट कर दिया था। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें कुछ ग्रैंड लीग की पिक की, तो यहाँ पे आपके नासूम अहमद ग्रैंड लीग की पिक रह सकती है, लिटन दास ग्रैंड लीग की पिक रह सकती है, काइली मेयर्स ग्रैंड लीग की पिक रह सकती है, जेडन सील्स ग्रैंड लीग की पिक रह सकती है और ब्रेंडन किंग आपके लिए ग्रैंड लीग की टॉप मोस्ट पिक रह सकती है। क्योंकि दोस्तों इन प्लेयर के ऊपर काफ़ी कम बंदे ध्यान देंगे और इनका सिलेक्शन काफ़ी कम रहने वाला है। अगर आप इनमें से किसी प्लेयर को अपनी टीम में ट्राई करोगे और वो प्लेयर अच्छा परफॉर्म करेगा तो आप ग्रैंड लीग में अच्छा परफॉर्म कर सकते हो। बाकी दोस्तों पिच के रिगार्डिंग अगर कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी तो वो चीज़ मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा और टेलीग्राम का लिंक मिलेगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लिंक पे क्लिक करके आज से ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों हम बात करते हैं probable playing 11 of West Indies with batting order. देखो दोस्तों अगर आपको अच्छी टीम बनानी है तो आपके लिए बैटिंग ऑर्डर काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। दोस्तों West Indies की तरफ से आपको ओपनिंग करते दिखेंगे शाई होप और काइली मेयर्स और उसके बाद तीन नंबर बैटिंग करने आए थे लास्ट मैच में शर्मन ब्रुक्स। यानी दोस्तों West Indies की तरफ से आपके लिए ये दो तीन प्लेयर है, ये आपके लिए टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों West Indies की तरफ से मिडिल ऑर्डर की कमान संभालेंगे Brandon King, Nicholas Pooran, Rovman Powell और दोस्तों West Indies की तरफ से बॉलिंग की कमान संभालेंगे Akeal Hosein, Keemo Paul, Jayden Seales, Anderson Phillip और गुदादेश मोटे। अब दोस्तों यहाँ पे कीमो पोल की जगह हो सकता है यहाँ पे West Indies की टीम रोमारियो शेफर्ड को एक बार फिर से मौका दे दे, आपको ये चीज ध्यान में रखनी है। अगर दोस्तों हम बात करें West Indies की तरफ से सेफ ऑप्शन तो आपके लिए शाई होप सेफ है। उसके बाद दोस्तों आपके लिए निकोलस पूरन और शमन ब्रुक्स दोनों सेफ है। उसके बाद आपके लिए अकील हुसैन सेफ है और उसके बाद दोस्तों आपके लिए जेडन सील्स सेफ रह सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो आपको बता दूं कि यहाँ पे काइली मेयर्स है वो लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, उसके बाद दोस्तों Nicholas Pooran left hand batsman है। और उसके बाद दोस्तों आपको बता दूं कि ये दोनों लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और इन दोनों के सामने मेहंदी हसन मिराज बॉलिंग करने आ सकते हैं, जो कि right arm off break bowling करते हैं। और लास्ट मैच में दोस्तों इन दोनों प्लेयर को मेहंदी हसन मिराज ने आउट किया था। लास्ट मैच में मेहंदी हसन मिराज ने तीन विकेट लिए थे, जिनमें से दो प्लेयर थे वो लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन थे। अब दोस्तों एक खास बात और क्या है कि यहाँ पे बांग्लादेश की टीम में भी तीन चार लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और जो निकोलस पूरन है ये प्लेयर भी right arm off break spin bowling कर सकता है। लास्ट मैच में एक विकेट भी निकाला था और सात आठ ओवर की बॉलिंग भी की थी। तो इस मैच में ये प्लेयर भी आपके लिए ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रह सकता है। इवन दोस्तों आप इस प्लेयर को कैप्टन या वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको बता दूं कि गुदादक्स मोटे इस प्लेयर का सिलेक्शन कम होगा, ग्रैंड लीग का अच्छा ऑप्शन रह सकता है। एंडरसन फिलिपी और जेडन सेल्स, इन दोनों प्लेयरों ने लास्ट मैच में बॉलिंग तो कम की थी, लेकिन दोस्तों बैटिंग से अच्छा कमाल किया था। दोनों प्लेयर ने अठारह और इक्कीस रन आए थे, तो ये दोनों प्लेयर भी आपके लिए ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर Playing 11 में कोई एक या दो चेंज होगा तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों हम बात करते हैं probable playing 11 of Bangladesh with batting order. देखो दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे तमीम इकबाल और लिटन दास। अगर लिटन दास ना खेले उस केस में यहाँ पे अनमोल के ओपनिंग करने आ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से तीन नंबर बैटिंग करने आएंगे नजमुल हुसैन शांतो। यानी दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से ये तीन प्लेयर आपके लिए टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से मिडिल ऑर्डर की कमान संभालेंगे महमूदुल्लाह, नूरुल हसन और अफीफ हुसैन। और उसके बाद दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से आपके लिए बॉलिंग की कमान संभालेंगे मेहंदी हसन मिराज, तास्किन अहमद, शोरीफुल इस्लाम, मुस्ताफिजुर रहमान और नासूम अहमद। अगर दोस्तों हम बात करें बांग्लादेश की तरफ से सेफ ऑप्शन तो आपके लिए तमीम इकबाल सेफ है, उसके बाद नजमुल हुसैन शांतो सेफ है, महमूदुल्लाह सेफ है, उसके बाद आपके लिए मेहंदी हसन मिराज सेफ है, शोरीफुल इस्लाम सेफ है और मुस्ताफिजुर रहमान सेफ है। लेकिन दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो उस केस के अंदर मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो लिटन दास है वो लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो नजमुल हुसैन शांतो ये भी लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है। और दोस्तों यहाँ पे जो निकोलस पूरन है वो right arm off break bowling कर सकते हैं। तो यहाँ पे निकोलस पूरन हो सकता है लिटन दास के सामने बॉलिंग करने, हो सकता है नजमुल हुसैन शांतो के सामने बॉलिंग करने आए, तो आपकी चीज ध्यान में रखनी है। दूसरी बात क्या दोस्तों कि लास्ट मैच में शोरीफुल इस्लाम को चार विकेट मिले थे, लेकिन दोस्तों तास्किन अहमद है ये भी कमाल का बॉलर है, तो ये प्लेयर भी आपके लिए ग्रैंड लीग में अच्छा ऑप्शन रह सकता है। और एक खास बात और बता दूं दोस्तों कि लास्ट मैच में यहाँ पे नासूम अहमद को विकेट नहीं मिला था, लेकिन दोस्तों अगर पिच थोड़ा बहुत स्पिन फ्रेंडली हुई तो ये प्लेयर भी पावर प्ले में बॉलिंग करने आ सकता है और विकेट निकाल सकता है। और दोस्तों अफीफ हुसैन बैटिंग करने के साथ साथ बॉलिंग भी कर सकता है, आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है। बाकी दोस्तों यहाँ पे कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी तो वो चीज़ मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों हम करते हैं प्लेयर कंपैरिजन। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि प्लेयर कंपैरिजन करने वाले सेक्शन वाइज में सबसे पहले हम बात करेंगे विकेट कीपर सेक्शन के बारे में। विकेट कीपर हमारे पास West Indies की तरफ से शाई होप ओपनिंग करते हैं, लास्ट मैच में जीरो रन बनाए थे।
Nicholas Pooran right arm over break bowling कर सकते हैं, चार या पांच नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं। लास्ट मैच में अठारह रन बनाए थे और एक विकेट लिया था। उसके बाद हमारे पास बांग्लादेश की तरफ से लिटन दास ओपनिंग करते हैं, लास्ट मैच में एक रन बनाया था। नूरुल हसन पांच नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में बीस रन बनाए थे और अनमोल हक की लास्ट मैच नहीं खेले थे। देखो दोस्तों, सबसे पहली बात, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो आपका फर्स्ट चॉइस है निकोलस पूरन, सेकंड चॉइस है शाई होप, आप इन दोनों के साथ जा सकते हो। अगर आप तीसरा बैट्समैन चूज करना चाहो तो आप लिटन दास को मौका दे सकते हो। वहीं दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो आप निकोलस पूरन को कैप्टन या वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच में बॉलिंग की थी, इस मैच में फोर प्लेयर बॉलिंग कर सकता है। दूसरी चीज दोस्तों, आप ग्रैंड लीग की टीम में शाई होप को अच्छे मौका दे सकते हो। लास्ट मैच में जल्दी आउट हो गए थे, थोड़ा सिलेक्शन कम होगा और लिटन दास का भी सिलेक्शन कम होगा, ये प्लेयर भी आपके लिए जीएल का एक अच्छा ऑप्शन रह सकता है। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं बैट्समैन सेक्शन के बारे में। बैट्समैन मेरे पास West Indies की तरफ से शमार ब्रुक्स जो कि तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में तैंतीस रन बनाए थे। ब्रेंडन किंग चार नंबर बैटिंग करने आए थे, आठ रन बनाए थे। रोवमैन पॉवेल छह नंबर बैटिंग करने आए थे, नौ रन बनाए थे। वहीं दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से तमीम इकबाल ने ओपनिंग की थी, तैंतीस रन बनाए थे। अफीफ हुसैन पांच नंबर बैटिंग करने आए थे, नौ रन बनाए थे। नजमुल हुसैन शांतो तीन नंबर बैटिंग करने आए थे, सैंतीस रन बनाए थे और मोसादिक हुसैन लास्ट मैच नहीं खेले थे। देखो दोस्तों, सबसे पहली बात, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो आपके लिए यहाँ पे West Indies की तरफ से फर्स्ट चॉइस है एस ब्रुक्स, उसके बाद दोस्तों आपके लिए बांग्लादेश की तरफ से फर्स्ट चॉइस है तमीम इकबाल। ये दोनों प्लेयर आपकी स्मॉल लीग की टीम में फिक्स रह सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप नजमुल हुसैन शांतो को मौका दे सकते हो या फिर ब्रेंडन किंग, इन दोनों में से किसी एक को मौका दे सकते हो। वहीं दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ उसमें आप अफीफ हुसैन को याद से मौका दीजिएगा, थोड़ा सिलेक्शन कम होगा, ये प्लेयर बॉलिंग भी कर सकता है। और दोस्तों आप ग्रैंड लीग की कुछ टीमों में रोवमैन पॉवेल को भी मौका दे सकते हो। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में। ऑलराउंडर हमारे पास West Indies की तरफ से Kyle Mayers right arm fast medium bowling करते हैं। ओपनिंग की थी लास्ट मैच में, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए थे। रोमारियो शेफर्ड दोस्तों right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में मात्र सात आठ रन बना पाए थे और दोस्तों इस प्लेयर का परफॉर्मेंस कोई खास था नहीं। कीमो पॉल लास्ट मैच नहीं खेलते। वहीं दोस्तों हमारे पास यहाँ पे West Indies की तरफ वहीं दोस्तों हमारे पास बांग्लादेश की तरफ से Mahmudullah right arm over break bowling कर सकते हैं, लास्ट मैच में इकतालीस रन बनाए थे। दोस्तों ये प्लेयर भी बॉलिंग कर सकते हैं और ये प्लेयर भी आपके लिए विकेट निकाल सकते हैं और ग्रैंड लीग का एक अच्छा ऑप्शन रह सकता है। उसके बाद मेहंदी हसन मिराज है, वो राइट आर्म ओवर ब्रेक बॉलिंग करते हैं, सात नंबर बैटिंग करना आते हैं, लास्ट मैच में तीन विकेट लिए थे और बैटिंग नहीं आई थी। देखो दोस्तों सबसे पहली बात, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो आपके लिए फर्स्ट चॉइस है महमूदुल्लाह, सेकंड चॉइस है मेहंदी हसन मिराज और थर्ड चॉइस यहाँ पे आप रोमारियो शेफर्ड को दे सकते हो। और आप चार ऑलराउंडर के साथ जाना चाहो तो आप काइली मेयर्स को मौका दे सकते हो। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं बॉलिंग सेक्शन के बारे में। बॉलिंग हमारे पास West Indies की तरफ से Jayden Seales right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था, सोलह रन बनाए थे। Anderson Phillippi right arm fast medium bowling करते हैं, कोई विकेट नहीं मिला था, इक्कीस रन बनाए थे लास्ट मैच में। Gudakesh Motie left arm orthodox bowling करते हैं, एक विकेट लिया था। Akeal Hosein left arm orthodox bowling करते हैं, एक विकेट लिया था। वहीं दोस्तों हमारे पास यहाँ पे बांग्लादेश की तरफ से Mustafizur Rahman left arm fast medium bowling करते हैं, एक विकेट लिया था। Shoriful Islam left arm fast medium bowling करते हैं, चार विकेट लिए थे। Taskin Ahmed right arm fast bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। Nasum Ahmed left arm orthodox bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। देखो दोस्तों सबसे पहली बात, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो आपका फर्स्ट चॉइस है शोरीफुल इस्लाम, सेकंड चॉइस है मुस्तफिजुर रहमान। उसके बाद दोस्तों आपके लिए यहाँ पे West Indies की तरफ से फर्स्ट चॉइस है अकील हुसैन। ये तीन प्लेयर आपके लिए फिक्स रह सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप जेडन सील्स और एंडरसन फिलिपी में किसी एक को मौका दे सकते हो, या फिर दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग में ज्यादा रिस्क लेना चाहो तो आप नासूम अहमद के साथ जा सकते हो, इस प्लेयर को आप वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, कुछ टीम में आप तास्किन अहमद को मौका दे सकते हो।
तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम और टिप्स की। दोस्तों मैंने यहाँ पे Dream11 की टीम बनाई। बाकी दोस्तों हर एक फैंटेसी प्लेटफॉर्म की टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, जिसका लिंक मिल जाएगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इस टीम में मैंने विकेट कीपर मिलिया निकोलस पूरन और शाई होप को, बैटिंग मिलिया तमीम इकबाल इकबाल नजमुल हुसैन शांतो और एस ब्रुक्स को, ऑलराउंडर मिलिया महमूदुल्लाह, रोमारियो शेफर्ड और मेहंदी हसन मिराज को, बॉलिंग मिलिया मुस्तफिजुर रहमान, अकील हुसैन और शोरीफुल इस्लाम को। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे पूरे ग्यारह प्लेयर चूज किए। अगर इस टीम में हम कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो मैक्सिमम पब्लिक यहाँ पे कैप्टन बनाएगी किसको, शोरीफुल इस्लाम को, मेहंदी हसन मिराज को, इन दोनों के साथ जाएगी। आप इनके साथ जा सकते हो। अगर आप थोड़ा रिस्क लेना चाहो तो आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे निकोलस पूरन को कैप्टन बनाइए, वाइस कैप्टन आप रोमारियो शेफर्ड को बना सकते हो, वाइस कैप्टन आप एस ब्रुक्स को बना सकते हो, वाइस कैप्टन आप यहाँ पे महमूदुल्लाह को भी बना सकते हो। अगर आप थोड़ा सेफ जाना चाहो तो आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया, रिस्क लेना चाहो तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। बाकी दोस्तों अगर कोई और चेंज होगा तो वो चीज़ मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। दोस्तों ये थी मेरी तरफ से West Indies और Bangladesh के बीच होने वाले दूसरे वनडे इंटरनेशनल मैच की Dream11 team prediction, pitch report और Playing 11। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। This game may be habit forming or financially risky. Play responsibly.